स्री गणे साय नमह, स्री स्ता राम चंद्रा भ्याम नमह, स्री हनुमते नमो नमह, स्री सद्गुरु देवाय नमह, गोश्वामी स्री तुर्षिदा स्रीकृत, स्री राम चरित मानस्तना पंचमम शोपान, स्री सुन्दर काणनी कथा भाग आठ राजिव नयन दरे दनुशाय मित्रो, श्राम चरित मानस्थ ना सुन्दरकांड नी कता नी सरवाद करता पहला कि सकिंधा कांड छेली चोपयों नी रजन अने तेना विश्यनी विगतो अपणे जोता था आज छेली चोपयों चे तेना क्रम्म एक सुन्दर संयों गुपो थेलो चे अगाव जामण जी सी हनमान जी ने प्रोचसाहित करवा जे जे वाद कहे छे ते बदाना जवाब के ते बदाना अनुसंधाने कहिक नेक बाबत प्रभु श्यामनु नाम पड़ताज एना पछीनी चोपई मा एकदम सु व्यवस्थित रिते वनाईने आवी जाई छे आ एक संयोग पन होई शके अथ्वा तो स्री तुस्दास जी नूँ कूषड बुद्धी चातूरी अपन होई शके करण के अन्या दरेक बाबत आगण जे आईवी छे हनमान जी ने प्रोचसाहित करवा माठे जामण जी जे जे बाबत कही छे तेनो राम काज लगी तव आउतार राम भगवान जे नाम आवे छे ए पछी ना समय माँ आगणनी दरेक चोपाईना अनुसंधाने कंक ने कंक ने प्रतिक्रिया आवेली छे तो आ चोपाई हो और तेना सुन्दर जवाब हो के तेना सुन्दर अनुसंदानों ना सुभग समन वहिने हावे आपड़े जोईशू पहली चोपाई जोईए तो अगाव आपने खवर चे के जामवन जी एऊ कईऊ त्यू के काचु पसाधी रहे उबलवाना अर्था तमें चूप के में बेठा चूप तो स्री हनुमान जी आई या राम भगवान नुँ नाम पेड़ा पची के चे तो वारम भार सिहनी जेम गर्जना करा चे तो चूप नती बेठा ये तो फोक तो येमना वखाण था ये रहे ता एक संत तरीखे सांत बेठा ता जेहू प्रभू स्री राम नुँमान पेड़ू के तरत तज सिहनी जेम गर्जना करवा लागिया त्यार बात बीजी चोपा तो अनमान जी कहा चे श्री राम जीनुँ नाम आविया पची के हां मुँँ पवन समान और बढ़वान चू और तेना माटे नी चोपाई चे लील ही नागव जलनी दिखारा और माटे जा खारा समुद्रने मुँ पड़ बरमा उडंगी सकू चू त्रीजी चोपाई जोई जामान जी एव कहिऊ दू बुद्धि भीवेक भी ज्यान निधाना तो अनमान जी जवाब मां किया चे के आज बढ़ बुद्धि अने भीवेक नी खाण होवा थी शहीत सहाय रावन ही मारी यले के रावन तेना सहाय को सहीत मारी नाखी सकू चू आटली सकति ओन आपार स् दुनिया में युँ क्यों दुर्गम कारिया छे आपना थी नौ थी शके तो अन्मान जिये उगे चेक माराती कोई ज काम अगुरून थी आनाव इहां त्रिकूट उपारी रावन ने तेना सहयोको सहित मारी और आखा त्रिकूट परवतने माता सिता जी सहित उखाडी और रामकाजलागिताव अवतारा हे पवन पुत्र आपनो तो अवतारज प्रवुशी राम ना कारिया माटे थेलो छे और आटलू सामभडताज हन्मान जी मा अपार सक्तिनों समय संचार थेग्यो और सुनत हीबयव परवताकारा स्री हन्मान जी परवताकार ना थेग्या चोपायो नो क्रम और तेनु अनुसंदान अजोड और अध्वुद छे उपर जणाव्या मुझबनी जे चोपायो और तेना सुन्दर अनुसंदानों आपे सारी रीत समझवा शे तो मनेव लागे छे कि तमारे मारा अत्या सुधी ना बधा जलेक फरीती एक वोख सान्ती सुन्दर कांड नी कथा सरू थाई गई छे दर अठवाडिये आपनों 10 मिनिट थी वधू समय नो लेवो एवा एक धेई साथे सब्दोनी मर्यादा मा हूं कथा ने आगड धपाविरुयो छे तो आप एक उखत 10-10 मिनिट ना 6-7 ब्लोग छे फक्त सान्ती थी नजर नाकी जोशो तो आधरेक चोपाईनों कोंटेक्स्ट जे छे एक तमने मडी जसे और तमने खरे-खरेमा आनन्त से तेवु मारू मानुँची अपने किसिंदकांड नी छेली चोपाईयोमनी कथा मा थोड़ा आगड वधियो आगड मानस का स्री अन्मान जी ना अतुल्य विवेक अलोखन करता के छे के जामवन्त में पूछवतो ही उचीत सिखावन दीजवमो ही जारे मानस आवेग मां के आवेश मा होई ने त्यारे स्रीर मां विर्य सुत्पन थाई जोश हावी जै और ए समये चे ने सारा नर्शानों बेद जाड़ी शक्कातों नोथी के हीत के मां छे के अहित के मां चे योग्य रिते व्यक्ति नकी करी सकतों नथी अहिया पंड अनमांजी पोते सूसू करी सके तेम छे पोताना मां केटली अपार सकती छे एना विसरे जैरे बोले छे ने त्यारे आपने उन लागे चे कि ते आवेश मा आविग या चे अन तेथि पोता ना अपार सामर्थियना गुणगान गावा मेंडा वे तेवु लागे छे परन तो आपड़ा गाव जोही गिया हैं कि स्री अनमान जी तो बुद्धि विवेक विज्ञान नी धान ना बुद्धि विवेक विज्ञान नी खान चे अवा कोई आवेश्मा आवे नहीं पोताना गुणगान मंडे नहीं पोते बधी जृति रिति स्वामर्थियान वावा चता शेना ना वरिष्ट सभ्य एवार स्री आनमान जी ना विवेक करवानू चुकता ना थी वान स्री अनमा जी ने उचीत सिखामन पूछे चे के मारे शूं करूँ जोए त्यारे जामन जी ने समझावे चे तमें जे जे पोतानी सक्तिनों वणन करूँ छे ये बद्धाज कारियों करवा माटे आप समर्थ छो पर तो हे अन्मान जी हाला पेटलूज करो कि माता सिताजी ने जोईने आओ और तेना सम्माचाल प्रभुष्री रामने पोचाड़ो अपने सामानी आपने जिन्गी मापन जारे कोई पन नोकरी, दंदामा अत्वा सामाजी कोटों भी कोई काम माटे आपने नियुक्त करवा माँए के बई तमें चेना काम करिया हो तो एक काम ने आपने योग्या मात्रामा करूँ खुब जरूरी छे जो आपने काम अधुरू करिना आभिये तो पन ना चाले यान जरूरी हो ते टलू काम था जोईं हुए औने बीजी वस्तू कारिया करुए काराई झीटाराइ तो पन ना तरह पर लाए जो तमेडर सामें सर्षनाय वाडी व्यति तमेरियो माहरा माईति आ आप था तमारो पन हो खाली था एलई काम ना करें आपने तुमार NBA आकिसामा पन तमारे मुश्केली में मुखावानों वारो आवे अना काम सारू थावाने बदले बगड़े अहीं अन्माजी जारे लंका मा जाई छे तो एने उचीत कारिया करीने आवानों छे इस्टतम भाग भजवानों छे काम मां के त्यां जेने माता सिताजीनी सोध करवा अन्माजी पही बेदा करवानों होतो कि एक दूत आवीने पन आव करी शक्याँ छे तो प्रभुर्स्री राम आव से त्यारे सुन्थ हसे पन साथे साथे ने रावन ने मारवानों नोतो माता सिताजीने बदले पाछा लावाना नोता तो आम कोईपन काम मा इस्टतम भाग बजवो उची जानी और वानर सेना ना वसिस्ट और अनुबवी शब्यों से जाम्मान जी एन एवी सला आपे छे क्या फक्त माता सिताजीनी भार मेड़ुने पाछा आवी जाओ और प्रभुर्सिराम ने नों संदेशों आप जो पछी सुत असे तो के तब नी जभुजब बल राजिवनेना कोटुक लागी संग कपी सेना त्यार बाद कमर नयन सिराम जी पोताना बाहु बढ़ती रावण नों राक्षशकुर सहीत सहार कर से और माता सिता जीनी आधर साथे पाछा लिया हुशे आशमें कोटुक एट लेके के वर रमत माटेज मानरोनी सेना ने सा पूर सहीत मारवान सिता जीने पाछालावा समर्थ छे तेने कोईनी पन मदद नी जरूर नथी तेवो सर्व सक्तिमान हने सामर्थी वान चे यह वो यह भाव करवाम आवेलो छे त्यार बाद गोश्वामी जी कहे छे राजीव नयना प्रभू स्री राम माटेनू मारू अत तेनो ये व्यक्तिनो चरित्र और भविश्य जानवानू सास्त्र आ सामुद्रिक सास्त्र मुझब जेनी आखो कमड जेवी हुए तेवो बहुत दयावान विजाने मदद करना रा और अन्यों दुख दूर करना रा होई तो प्रभू आवा अन्यों पताना भक्तों दूख दूर करना रा कृपा सिंदू एवा राजीव नहीं चे आखासी रांतरित मानस मा पगवान नी आखोनो लगबक 61 वखत उल्लेग थे जो कि आ संख्या अने पछी नेतियर जे विगतावीश एमें पोते गणेली न थी एमें कोई अन्येक अधिकुरुद ग्रंत नो रेफ्र परवापरामायवाचे और त्रेवीस वखत कमणना अर्थ सीवाई ना विशेशनों साथे तेमनी आखनो उप्योग यां करवामा आवेलोचे पन एक वस्तु चोकस चे के जियांजियां राजीव विशेशन आपरवापरामावचे प्रभूनी आखों माटे त्यां त्यां प्रभूनी कृपा द्रष्टी होवानू सुचित थाई चे अने एना जो आपड़े एक बे एक्जाम्पल लाइए तो दर रविवारे मारा ममी रामनी कथा करता अने ए समय एज चोपाई बोलता अने आजे में एक टाइटल तरीखे पन एज चोपाई ने राइकी छे राज शकल कपिशे ना चीताई कृपा करी राजिव नए ना आ बन्ने चोपाई मा पन पण पगवान नी कृपा द्रष्टी छे एवा हेतु केवा आसे साथे राजिव सब्दनों उप्योक नियन नी साथे करो अमा आवेलो छे अतियार आपड़े चोपाई विश्य वाद करिया चे एले के तबर नी जे बुर्जे बले राजिव ने ना आ चोपाई मा पन प्रभू सिराम नी प्रता नी सकती ती राक्षासों ने मारी नाकपानी जवाद चे परन्तु अहिया आसे ही तो कृपा दस्टी नोच चे अब बद्दा राक्षासों नों सहार करी ने पन ते उन देवताओ ने हरान परेशन करी मुगता था देवताओ नागो गंधर्वो आ बदाने बंदी बनावी ने राख्या था जेना एव केवाद रावन ना दरबार मा देवताओ नक्षत्रों ग्रहो आ बदा लाइन मा उबार रावन जेवी सुचनापे प्रमाने कारिय करता था बदा तेना गुलामों एवीरिते येन बदाने बंदी बनावी ने राइखा था बदाने जिती लिदा आता आवा बढ़वान रावन और तेना राक्षशकूर ने मारवा प्रभू वानारोनी सेनाली ना जसे और येना गर्वन चूर-चूर करी नाक्से आउँ कवतु प्र सोठानी संगाते जोईशू तथा तेनी साथे किसकिंदा काणनी अमुग गूड वातो जानीशू और ते साथे तेनी पुणाववू थी पन करीशू और त्यार पचे थी आपड़ सुन्दरकाणनी विदिवत सरवात कर्शू सर्वे सोठावने मारा जैस्याराम मित्रो मार ते लेवा फरी नमर विनांती छे और तेनी बाजुना बेल आइकोन ने क्लिक करी थीमा ओल उपर क्लिक करशो तो आपने नियमीत अपडेटेड वीडियो ना नोटेफिकेसन समरता रेशे आ लेख ओडियो और वीडियो नी लिंक आपने योग्य लागे तेवा विक्तियों अगर फोर्वड करू आपने मिमंती करू छो कि जे थी आपड़े आ कथाने उधूं आउधू लोको सोधियावडे पोचारी सक्किया मंगल भावन मंगल हारी द्रववुशोदशरत अजीर विहारी सिशता राम चेंद्रार्म नमस्तू